कमाई में बॉलिवुड से ग्यारा सो करोड आगे है साउस सिनेमा साउस के स्टार्स से क्यों मुकाबला नहीं कर पा रहे बॉलिवुड सितारे साउस सिनेमा से क्यों पिछड रहा है बॉलिवुड कुरोना काल से पहले 2019 में साउथ सिनेमा का कुल बिजनेस बॉलिवुड के मुकाबले 1100 करोड रुपे ज्यादा रहा था बीते कई सालों में बॉलिवुड की फिल्मों के सामने साउथ सिनेमा का क्रेज दो गुना दिखाई दे रहा है कुरोना काल के बाद से लेकर अब तक अमिताब बिच्चन से लेकर सलमान खान तक बॉलिवुड के बड़े बड़े सितारों की फिल्म रिलीज हुई लेकिन बॉक्स आफिस वर सभी को निराशा मिली लेकिन साउथ के विजए अलू अर्जुन, प्रभास और पवन कल्यान जैसे सितारों के फिल्मों ने 200 से 300 करोड रुपे तक का बिजनस किया साल 2019 में साउथ इंडस्ट्री ने 3900 करोड रुपे का रेवेन्यू हासल किया था जबकि इसी दोरान बॉलिवुड की फिल्मों से सिर्फ 2800 करोड रुपे की कमाई हो सकी थी वहीं 2020 में बॉलिवुड फिल्मों का रेवेन्यू घटकर 9.3 अरब रुपे हो गया भारत की हाईएष्ट ग्रॉसिंग फिल्म भी प्रभास की बाहुबली ही है जबकि आमीर की फिल्म दंगल दूसरे नमबर पर आती है साउथ के साथ क्लैश बॉलिवुड को नुकसान साउथ के बड़े सितारों की फिल्म में रिकॉर्ड तोड कमाई कर रही हैं इसलिए बॉलिवुड फिल्म मेकर्स साउथ की फिल्मों से क्लैश होने से बच रहे हैं गंगुबाई काठियावारी को आर-ार-ार के साथ रिलीज किया जाने वाला था लेकिन क्लैश से बचने के लिए आर-ार-ार को आगे बढ़ा दिया गया और ये सही फैसला भी था क्योंकि आरारार ने न सिर्व बारत बलकी पूरे दुनिया में तहलका मचाया और आसकर अपने नाम किया आमीर खान के फिल्म लाल सिंग चढधा भी पहले केजी एफ चैप्टर टू से टकराने वाली थी लेकिन क्लैस से बचने के लिए आमीर ने फिल्म की रिलिज टाल दी थी क्यों काम्याब रहा है साउथ सिनेमा साउथ में सालों से एक्शन, कॉमेडी, रोमैंस, ड्रामा से भर पूर फिल्में बनती रही है जबकि बॉलिवुड अब ज्यादातर फिल्में रीमेक, सिक्वल या बायोपिक जैसे जॉरर में बनकर बना रहा है और साउथ की ऐसी कई फिल्में हैं जो बॉलिवुड ने रीमेक बनाई है दक्शन भारतिये फिल्मों के सेना पतियों की पूरी फॉज बॉलिवुड में राज करने का सपना साकार करने के बेहत करीब पहुँच चुकी है साउथ में सितारों का क्रेज इसके अलावा साउथ सिनेमा के सुपरस्टार्स की जबरदस्ट फैन फॉलोइंग होती है उनके फैन्स उनको भगवान के तरह पूछते हैं उनके लिए जान के बाजी तक लगा देते हैं सिनेमा देखना उनके लिए मनोरंजन से ज़्यादा अपने भगवान की पूजा जैसा होता है यही वज़ा है कि जब किसी सूपरस्टार की फिल्म सिनेमा घर में रिलीज होती है तो उत्सो जैसा माहौल बन जाता है जबकि इस तरह का दिवानापन बॉलिवुड में बेहत कम देखा जाता है इस पूरे मुद्धे पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में बताइए और मनोरंजन जगत के खबरों के लिए बने रहिए जनसत्ता के साथ नमस्कार